Good evening class, I hope you all are doing good. So आज हम ये GS Ghurye कर रहे हैं, तो इस lecture में हम Biography कवर करेंगे उनकी, Methodology क्या थी। जो GS Ghurye हैं वो फादर ऑफ इंडियन सोशियोलॉजी हैं, तो उनकी Methodology क्या थी, उन्होंने क्या तरीके यूज़ किए जो इंडियन सोसाइटी को स्टडी करने के लिए, Caste System पे उन्होंने क्या रिसर्च की और Kinship पे, तो ये आज हम सब डिटेल में देखेंगे। तो ये सोशियोलॉजी का पेपर टू का सिलेबस है, तो हम पर्सपेक्टिव ऑफ इंडियन सोसाइटी में जो इंडोलॉजी जो पहले देख चुके हैं, अब GS Ghurye ने कैसे इंडोलॉजी को यूज़ करके इंडियन सोसाइटी को स्टडी किया है वो हम देखेंगे। सो, ये हम सब देखेंगे। अब अगर आप देखोगे जब GS Ghurye ने जो अपनी सोशियोलॉजिकल रिसर्च की थी तो उसने काफ़ी थीम्स पे सोशियोलॉजिकल रिसर्च लिखी, जैसे कि Caste System and Kinship, tribes पे लिखा, रूरल अर्बनाइजेशन पे लिखा, कल्चर एंड सिविलाइजेशन पे लिखा, सोशियोलॉजी ऑफ रिलीजन क्या है, role of sadhu in Indian tradition, Indian art and architecture, national unity and integration, Hindu Muslim relationship. अगर आप देखोगे ये टॉपिक, अगर जैसे ये सिलेबस है हमारा पेपर टू का, तो जैसे ये एक growth of urban settlements in India एक टॉपिक है, तो क्या होता है, मैंने आपको पहले lecture में बताया था। तो समटाइम होता क्या है, जब आप Sociology Paper 2 का आंसर लिखने की कोशिश करते हो, क्योंकि आपने इतना इंटरलिंक नहीं करते सोशियोलॉजिस्ट को, तो आप जीएस का आंसर लिख देते हो, लेकिन हमने ऐसा नहीं करना। तो इसीलिए मैंने जिस सिलेबस की हर एक lecture के सामने जिस सिलेबस को रखा हुआ है, तो ताकि आपको ईजीली हो, ईजी हो सके कंटेक्ट बिठाने के लिए। जैसे कि एक रिलीजन का टॉपिक है, रिलीजियस कम्युनिटी इन इंडिया, तो इसमें आप जो हिंदू मुस्लिम रिलेशनशिप पे जो GS Ghurye ने बोला है इसको कोट कर सकते हो आप। सेम वे जैसे Kinship सिस्टम है, तो आज इसको स्टडी करेंगे, तो इसमें हम GS Ghurye क्या कह रहे हैं, तो मीन जो सिलेबस है आपको पता चलेगा। जैसे ट्राइबल कम्युनिटीज इन इंडिया है, तो एक issue of integration and autonomy था, तो ये एक टॉपिक है, तो इसमें भी आप GS Ghurye को कोट कर सकते हो। और सेम वे जो perspective on study of Indian caste system है, GS Ghurye का क्या था, जे वाला टॉपिक भी आपका कवर हो जाएगा। तो ये हम देखेंगे कैसे हम इंटरलिंकेज बैठते हैं। I hope आपको थोड़ा-थोड़ा आइडिया होने लगेगा। जैसे फीचर्स ऑफ Caste System है, तो इसमें भी आप लिख सकते हो GS Ghurye ने क्योंकि कुछ सिक्स फीचर्स बताई थी, तो ये सब हम डिटेल्ड मैनर में देखेंगे।
मेरा मेन पर्पज़ क्या था इस एक्सरसाइज कराने का, जैसे कोई भी आप थिंकर पढ़ रहे हो तो उसको जो आपके पेपर के टॉपिक्स हैं उसके साथ एक इंटरलिंकेज बिठाना सीखिए। सो, शुरू करते हैं हम। ये जो मेरा पहला टॉपिक है ये मैं इस lecture में पूरा करूँगा और जो नेक्स्ट lecture होगा उसमें मैं सारे टॉपिक कवर कर दूंगा। ठीक है जी। तो ह-, अब हम शुरू करते हैं about the GS Ghurye. तो GS Ghurye 1893 में बॉर्न हुए थे, 1984 में उनकी डेथ हुई थी। तो उनको फादर ऑफ इंडियन सोशियोलॉजी कहा जाता है, doyen of Indian sociologist, doyen का मतलब most famous, the symbol of sociological creativeness. तो ये सब एक GS Ghurye को कहा जाता है क्योंकि GS Ghurye is the founding father of, of Indian sociology. M N Srinivas ने GS Ghurye के बारे में कहा है, nothing disguise the fact that Ghurye was giant. तो उन्होंने काफ़ी ज़्यादा काम किया, आप खुद देख सकते हो। मतलब जब वो सोशियोलॉजिकल रिसर्च कर रहे हैं, जबकि कई बार हम देखते हैं सोशियोलॉजिस्ट एक थीम ले लेता है, Caste System पे लिख रहा है, लेकिन उन्होंने वैरायटी ऑफ थीम्स पे लिखा है। तो दैट्स देयर क्रिएटिविटी। तो GS Ghurye के जो आप वर्क को एक्सपेक्ट करोगे तो आप देखोगे, first his role in promoting and directing the course of research in diverse field of Indian society as a teacher, institution builder and scholar. तो डाइवर्स फील्ड में उन्होंने जो रिसर्च थी उसको प्रमोट किया, वो हम देख सकते हैं। जैसे जो नौ थीम्स पे कैसे उन्होंने अलग-अलग थीम पे, एक तरफ कास्ट पे लिख रहे हैं, एक तरफ आर्ट एंड आर्किटेक्चर पे भी लिख रहे हैं। तो ये एक डाइवर्स फील्ड में उन्होंने स्टडी करने की कोशिश की थी। Second, his own substantive writing, his theoretical postulates, his vision of role of sociology. मतलब इन जो उनके कै-, कैसे उन्होंने लिखा है, जो उन्होंने क्या एक पर्सपेक्टिव दिया है किसी भी टॉपिक को स्टडी करने का, तो ये कह रहे हैं यानी कि ये दोनों चीज़ों में जो GS Ghurye थे उन्होंने एक्सेल किया है। तो ये बेसिक Biography है। तो उनका जो जन्म था वो मालावान में हुआ था, एक ब्राह्मण फैमिली में। तो अगर आप देखोगे जब GS Ghurye की हम थ्योरी देखेंगे तो जब उनका क्रिटिसिज्म करते हैं, क्योंकि हर एक सोशियोलॉजिस्ट की जो सोशियोलॉजी है वो मेरे हिसाब से नहीं कंप्लीट जब तक उसका क्रिटिसिज्म ना हो। तो ब्राह्मण फैमिली में वो पैदा हुए हैं, तो कुछ जो सोशियोलॉजिस्ट है जो क्रिटिसाइज करते हैं भी उनकी जो सोशियोलॉजी थी वो ब्राह्मणिक जो आइडियोलॉजी से ज़्यादा इंस्पायर्ड थी। कुछ कहते हैं भी उन्होंने ब्राह्मणिक व्यू ऑफ इंडियन सोसाइटी दिया है। लेकिन मैं लास्ट lecture में बोला था इससे क्या हो रहा है, मतलब एक क्रिटिसिज्म से क्या हो रहा है, एक जो सोशियोलॉजिकल रिसर्च है, जो सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव है वो ज़्यादा इनरिच हो रहा है, मतलब आपको एक और व्यू मिल रहा है। तो at the end of the day इस चीज़ से बेनिफिट क्या होता है, डिसिप्लिन को बेनिफिट होता है, डिसिप्लिन में और रिसर्च होती है। तो Ghurye जो संस्कृत में स्कॉलर थे, तो संस्कृत में इन्होंने काफ़ी ज़्यादा रिसर्च की।
मतलब संस्कृत में उन्होंने पढ़ाई की और इसीलिए उन्होंने, क्योंकि अब संस्कृत के ऊपर नॉलेज आ गई, तो इसीलिए उन्होंने इंडोलॉजी का पाथ उठाया, क्योंकि इंडोलॉजी संस्कृत में नॉलेज के कारण वो इंडिया के जो टेक्स्ट थे वो पढ़ सकते थे, तो उन्होंने वो रिसर्च की। उसके बाद वो London of school of economics चले गए कैम्ब्रिज में, तो वहाँ पे डब्ल्यू एच आर रिवर के अंदर उन्होंने पढ़ाई की। जो डब्ल्यू एच आर रिवर थे उन्होंने एक था डिफ्यूजन, डिफ्यूजनिज्म का, डिफ्यूजनिज्म का कंसेप्ट दिया था। तो वो क्या है वो मैं जब Indian art and Indian civilization के बारे में पढ़ाऊंगा GS Ghurye में, तब मैं बताऊंगा भी जो दो पर्सपेक्टिव थे, diffusionism, diffusion of culture sorry and evolutionism, तो ये हम देखेंगे। तो Ghurye ने डिपार्टमेंट ऑफ सोशियोलॉजी में हेड बने 1924 में, तो काफ़ी ज़्यादा उनकी वो थी, मतलब एक सक्सेसफुल टीचर थे, रिसर्च गाइड थे, जो सोशियोलॉजिकल अवेयरनेस उन्होंने एक प्रमोट की। जो सेकंड जनरेशन के इंडियन सोशियोलॉजिस्ट थे जितने भी थे, एम एन श्रीनिवास, इरावती कार्वे, बहुत से सोशियोलॉजिस्ट थे जो उनके अंदर जिन्होंने पढ़ाई की, बहुत सी बुक्स लिखी तो उन्होंने, और उन्होंने इंडियन सोशियोलॉजिकल सोसाइटी फाउंड की और एक इसका जर्नल था सोशियोलॉजिकल बुलेटिन ये किया। तो मीन्स एक बेसिक हमें ये Biography. अब Methodology क्या थी, तो जो बेसिक Methodology थी, मतलब आप अगर कहोगे ना भी GS Ghurye इंडोलॉजिस्ट था, तो मैं कहूँगा नहीं, इंडोलॉजिस्ट नहीं था। GS Ghurye ने कभी भी ना एक फील्ड में अपने आप को लिमिटेड नहीं रखा। वो थ्योरेटिकल प्लुरलिज्म, मतलब मल्टीपल पे, मतलब जैसे कि आप कहते हो फील्ड व्यू जो एक रिसर्च है, आल्दो एम एन श्रीनिवास ने वो फेमस की, लेकिन Ghurye ने भी एक फील्ड व्यू में स्टडी की थी जब उन्होंने फील्ड स्टडी की थी survey of sex habits of middle class people in Bombay, और महादेव कॉलेज में एक मोनोग्राफ लिखा था। तो मतलब, और आप एक इसकी और एक अच्छी बात देखिए, जब GS Ghurye बाहर पढ़ने गए थे फॉरेन में, तब उनकी जो स्टडी हुई थी वो स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म में स्टडी हुई थी, लेकिन उन्होंने क्या किया, इंडोलॉजी अप्रोच यूज की, एंथ्रोपोलॉजिकल पर्सपेक्टिव स्टडी किया। और ये देखिए डिफ्यूजन उन्होंने सीखा था वहाँ से, डिफ्यूजन अप्रोच, लेकिन एंड में क्या किया, इंडोलॉजी। तो मतलब मेथोडोलॉजिकल में एक अपने आप को एक लिमिटेड नहीं रखा। जैसे मैंने बताया था थीम्स में उन्होंने वैरायटी ऑफ थीम्स पे लिखा, तो इसी तरह मेथड भी उन्होंने वैरायटी ऑफ मेथड यूज़ किए ताकि वो एक सोशियोलॉजिकल रिसर्च कर सकें।
तो अब हम देखते हैं, आई होप आपको ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग होगी होगी। तो अब हम देखते हैं उन्होंने Caste System पे क्या बोला। तो पहले तो मैं आपको Caste System का बेसिकल एक सिस्टम बता देता हूँ क्या है। जो Caste System है एक स्ट्रेटिफिकेशन सिस्टम है, जिसमें सोसाइटी को स्ट्रेटिफिकेशन सिस्टम है, जिसमें सोसाइटी को जो पीपल हैं, जो डिफरेंट कैटेगरी ऑफ पीपल हैं, उनको हम कैटेगराइज कर देते हैं, अलग-अलग उसमें ग्रुप्स में डिवाइड कर देते हैं और उनके उन ग्रुप के वजह से मतलब उनको रैंक करते हैं, अपर रैंक, लोअर रैंक। तो इसी तरह इंडियन Caste System है जिसमें इंडियन सोसाइटी को उन्होंने चार ग्रुप्स में डिवाइड कर रखा है, जिनको हम वर्णाज बोलते हैं। वर्णा सिस्टम, चार वर्णा, ब्राह्मण्स, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। तो ब्राह्मण्स पुजारी, किंग, रूलर, वॉरियर, वैश्य कौन हो गए, मर्चेंट कम्युनिटी, और जहाँ के वर्कर्स हो गए। तो ये चार Caste System है। तो इंडियन सोसाइटी को ऐसे डिवाइड किया हुआ है। जो वर्णा के बाहर एक आते हैं जिनको हम बोलते हैं अनटचेबल, दलित्स। तो ये एक सोसाइटी की क्या है, हमारी सोसाइटी की एक फिगर है, मतलब सोसाइटी की एक सिस्टम है भी किस तरह हमारी इंडियन सोसाइटी को डिवाइड किया हुआ है। आई होप इतना आपको Caste System का क्लियर हो गया होगा। तो अब GS Ghurye ने क्या इस पे पर्सपेक्टिव दिया। तो Ghurye की एक बुक थी caste and race in India, तो जिनमें उन्होंने हिस्टोरिकल, एंथ्रोपोलॉजिकल, सोशियोलॉजिकल पर्सपेक्टिव दिया Caste System को स्टडी करने के लिए। Kinship क्या होता है? Kinship होता है जो फैमिली रिलेशंस। तो ये हम दोनों चीज़ें देखेंगे, caste and kinship. Ghurye used textual evidence from ancient texts to analyze the caste system. He also examined caste system from structural and cultural perspective. तो हिस्टोरिकल, कंपैरेटिव, इंटीग्रिटी पर्सपेक्टिव दिया। लेटर में उन्होंने जो Kinship थे इंडियन यूरोपियन कल्चर वो भी स्टडी किए। तो एक्चुअली इन्होंने जो Caste System को क्यों स्टडी किया था, क्योंकि जब हम ये जो हमारा ये देखोगे आप, ये एक टॉपिक है प्रॉपर Caste System, तो जब हम इसमें देखेंगे इसमें डिफरेंट डिफरेंट कॉलोनियल थ्योरीज थी जो कि एक बहुत ही लिमिटेड स्कोप दे रहे थे, Caste System को डिफाइन कर रहे थे। तो जब Ghurye ने देखा भी एक बहुत ही कॉलोनियल माइंडसेट वाला एक Caste System पे व्यू दिया जा रहा है, तो उन्होंने फिर स्टडी की और Caste System की जो एक प्रॉपर एक फीचर्स बताए भी क्या है, जो कि एक क्वालिटेटिवली बहुत डिफरेंट था जो कि ब्रिटिशर स्टडी कर रहे थे Caste System पे। तो अभी हम देखते हैं, तो जो Ghurye ने कास्ट को बताया था, तो Ghurye ने बताया भी कास्ट जो सिस्टम है वो यूनिक है इंडियन सोसाइटी में, जहाँ में हमने लोगों को एक छोटे छोटे ग्रुपिंग्स में डिवाइड कर रखा है जिसको बोलते हैं कास्ट। और इसमें जो वर्णा है, तो वर्णा में अगर आप देखोगे, वर्णा में डिफरेंट डिफरेंट कास्ट होती हैं और कास्ट में डिफरेंट डिफरेंट सब कास्ट होती हैं।
तो वरना डिफरेंट है, कास्ट डिफरेंट है। वरना क्या हो गया, एक नॉर्म मतलब क्वालिटेटिवली बड़ी पिक्चर, जो कास्ट है आइडल पिक्चर, जो कास्ट है वो क्या है लोकलाइज्ड फीचर। तो एक जो जो कास्ट था तो उन्होंने ये बताया तो भी जहाँ पे जो रिस्पेक्ट और सोशल इंटरेक्शन डिसाइड होती है कास्ट के बेसिस पे, भी किसी कास्ट की जो इंडियन सोसाइटी में रिस्पेक्ट ज़्यादा है, किसी की कम है, और सोशल इंटरेक्शन भी डिसाइड करती है। तो उन्होंने कास्ट की सिक्स फीचर्स बताई। Segmental division of society, the caste society compromise comprises heterogeneous groups within a distinct life of their own and membership of determined not by selection but by birth. तो बर्थ के बेसिस पे डिसाइड होता है, अगर ब्राह्मण कास्ट में पैदा हो तो आप ब्राह्मण। और इसका एक्चुअली में अगर आप देखोगे, ये जब आपने शायद एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ी होगी, Vedic period and later Vedic period, तो वैदिक पीरियड में जो बोलते थे भी जो Caste System था वो मेरिट बेस्ड था। मीन्स अगर आप में मेरिट है तो आप किसी भी कास्ट में जा सकते हो। जैसे कि महर्षि वाल्मीकि थे, वो पहले शूद्र थे, लेकिन बाद में क्या बने, ड्यू टू देयर मेरिट, तो वो क्या बने, महर्षि बने, महर्षि वाल्मीकि। तो मीन्स ऐसे ही जैसे महर्षि महर्षि विश्वकर्मा, जो पहले क्या थे, जो महर्षि विश्वकर्मा थे वो पहले क्षत्रिय थे, लेकिन बाद में उन्होंने महर्षि बने। तो ये भी एक डिबेट है भी जो वैदिक पीरियड था उसमें जो Caste System था वो टैलेंट बेस्ड था, और लेकिन जब लेटर वैदिक पीरियड में ये रिजिड हो गया और बर्थ बेस हो गया। तो अब Ghurye स्टडी कर रहे हैं तो उन्होंने बताया भी ये बर्थ बेस है, लेकिन ये भी एक पर्सपेक्टिव है। ये मैं आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के लिए बता रहा हूँ, आपने तो यही लिखना है जो यहाँ पे है नोट्स, क्योंकि आपको सिर्फ जो पढ़ाया जा रहा है, क्योंकि ये आपको सिर्फ रट्टा मारना, जब GS Ghurye का बताया तो ये सिक्स फीचर्स आपको लिखनी है, क्योंकि at the end of the day number इन्हीं चीज़ों से मिलेंगे। थोड़ी बहुत रट्टाफिकेशन भी ज़रूरी है। तो segmental division of society, hierarchy, अब मैंने बताया भी इनको हायरार्की में रखा गया है, जो डिफरेंट कास्ट हैं, डिफरेंट ग्रुप्स हैं, तो जैसे ब्राह्मण वहाँ पे टॉप हायरार्की में है, तो मतलब डिसाइड कर दिया भी आप किस ऑर्डर पे हो, फर्स्ट पोजीशन पे हो, सेकंड पे हो, थर्ड पे हो, फोर्थ पे हो। Restriction on feeding and social interactions, मतलब इसमें क्या है, रूल्स हैं, मतलब भी फीडिंग पे भी किस कास्ट का बंदा किस कास्ट के बंदे से खाना ले सकता है और किससे नहीं ले सकता। जैसे लोअर कास्ट जो लोग हैं वो किसी भी ब्राह्मण को, जो ब्राह्मण है उनसे क्या होगा भी लोअर कास्ट से कोई भी खाना या पानी नहीं एक्सेप्ट करते। तो Ghurye also mention the theory of pollution communicated by some caste to member of higher ones. तो जो theory of purity and pollution है एक भी जिसमें वो कहते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा पहले लोग क्या कहते थे भी इसके अनटचेबल, अनटचेबल जो कैटेगरी है भी इनको छू-, छूना नहीं है भी, मतलब इससे जो पोल्यूशन है वो फैलेगा। तो एक जय था, तो ये भी घुरे ने स्टडी किया है। और इसको डिटेल में जो, जो theory of purity and pollution है ये क्या है, ये प्योरिटी ऑफ पोल्यूशन ये लुई डुमो ने भी बहुत डिटेल में स्टडी किया है, वो हम जब Caste System करेंगे उसमें हम देखेंगे। Civil and religious disabilities and privileges of different sections. तो मैंने ये बताया था भी कुछ सोसाइटीज़ को कुछ प्रिविलेज दे दिए, कुछ को डिसेबल कर दिया। डिसेबल इन द सेंस उनसे कोई प्रिविलेज नहीं है। जैसे कि आपने देखा होगा गांव देहात में, तो जैसे सेंटर में जो रहते हैं वो कौन रहते हैं, अपर कास्ट के लोग, लेकिन जो बाहर पेरीफेरी में रहते हैं लोअर कास्ट के लोग। तो ये एक तरह के क्या था, एक तरह की रिस्ट्रिक्शन थी। तो जैसे रिलीजियस डिसेबिलिटी भी थी भी, मतलब आप मंदिर में नहीं आ सकते, आप पानी नहीं पी सकते जहाँ से जो होगा, और आपको जो लोअर कास्ट के लोग थे वो वे-, वेद नहीं पढ़ सकते थे। तो जैसे कच्चा मकान में रहना, पक्का मकान नहीं बना सकते। आपने कुछ और भी देखा होगा, जैसे काफ़ी मैं न्यूज़ देखता हूँ तो रिसेंट मैंने न्यूज़ में एक पढ़ रहा था भी एक लोअर कास्ट के लोग बंदे को अपर कास्ट के लोगों ने इसलिए वो किया था, पीट दिया था क्योंकि उसने मूछ रखी हुई थी, मीन्स जहाँ वो घोड़ी पे जा रहा था। तो मीन्स ये एक सोसाइटी ने कुछ डिसेबिलिटीज़ रख रखी थी लोअर कास्ट पे। तो ये एक फीचर बताई GS Ghurye ने। Lack of unrestricted choice of occupation. तो मतलब ऐसा नहीं था कोई भी ऑक्यूपेशन, कोई भी ऑक्यूपेशन कर सकता था। हर एक कास्ट को डिसाइड करता था भाई तूने ये करना है, तुम ये करोगे। जैसे लोअर कास्ट के लोगों को sweeping bathrooms, washing clothes, scavenging ये सब दिया हुआ था। ये मतलब कास्ट के बेसिस पे आपकी ऑक्यूपेशन को डिसाइड कर दिया भी आप जे जे वाला ऑक्यूपेशन करोगे। इसीलिए आज अगर आप देखोगे दलित कैपिटलिज्म की बात हो रही है, ये क्या है ये आप देखिएगा, ये तो मैं बाद में बता दूंगा। तो मतलब उस टाइम क्या था, अनरिस्ट्रिक्टेड चॉइस ऑफ ऑक्यूपेशन भी ऐसा नहीं था भी दलित मंदिर में पुजारी बन जाएगा। लेकिन आज ये चीज़ हो रही है, आज मैं आपको मैं न्यूज़ हेडिंग वो लेके आने भूल गया, उसमें देखा है साउथ में कुछ टेम्पल्स में दलित प्रीस्ट अपॉइंटेड किए जा रहे हैं, लेकिन उस टाइम नहीं था। क्योंकि आप देखोगे जब ये आज हम 2022 में हैं, सॉरी 23 में, तो आज हम 2023 में हैं, लेकिन जब ये जो GS Ghurye थे, जब ये लिख रहे थे तब क्या था, नाइनटीन थर्टीज़ फोर्टीज़ में ये लिख रहे थे। उस टाइम Caste System बहुत ज़्यादा रिजिड था, आज के कंपैरेटिवली मतलब बहुत रिजिड था। तो ये एक उन्होंने फीचर बताई। Restriction of marriage, endogamy. Endogamy का मतलब क्या होता है भी अपने ही ग्रुप में शादी करना। अगर एक ग्रुप के मेंबर हैं ये उसमें करना है। एक होती है एक्सोगैमी, भी दूसरे ग्रुप से दूसरे ग्रुप में शादी करना। तो हमारे जहाँ पे क्या होती है कास्ट इंडोगैमी, भी सेम कास्ट में शादी करनी। गोत्रा एक्सोगैमी, विलेज एक्सोगैमी, और एक होती है फैमिली एक्सोगैमी, मतलब फैमिली से बाहर शादी करनी है। गांव की जैसे विलेज एक्सोगैमी भी बाहर दूसरे गांव में शादी करनी है, सेम गांव में शादी नहीं कर सकते, दूसरे गोत्रा में करनी है। कास्ट एंडोगैमी कास्ट में ही करनी है। लेकिन आप देखोगे अभी ये जो मैंने फैमिली एक्सोगैमी बोला है, ये भी एक अलग-अलग सिस्टम है। भी जैसे नॉर्थ इंडिया में हम फैमिली एक्सोगैमी करते हैं, लेकिन वहाँ पे साउथ इंडिया में कजन्स में भी मैरिज होती है। तो ये हम जब फैमिली एंड Kinship करेंगे उसमें डिटेल में देखेंगे। तो जहाँ पे रिस्ट्रिक्शन ऑफ मैरिज, तो मतलब सिर्फ अपनी कास्ट में ही मैरिज करनी है, दूसरी कास्ट के बंदे से नहीं मैरिज कर सकते। तो ये कास्ट एंडोगैमी। उसके बाद तो I hope आपको ये पता चल गया होगा भी GS Ghurye ने 6 फीचर बताई इंडियन कास्ट जो सिस्टम है, segmental division of society, hierarchy, restriction on feeding and social intercourse, civil and religious disabilities and privileges of different sections, lack of unrestricted choice of occupation, restriction of a marriage. तो अब जब कास्ट एंड Kinship की वो स्टडी कर रहे थे तो उन्होंने जो बताया, जो किन एंड कास्ट नेटवर्क हैं, उन वो कहते भी अदर सोसाइटीज में भी हैं पैरेलल, क्योंकि इंडो यूरोपियन जो हम देखते हैं भी जो यूरोपियन जो आर्यंस थे, जो एक थ्योरी है आर्यन थ्योरी, भी कुछ तो आर्यंस जो स्टेपिस से आए थे, कुछ इंडिया की साइड चले गए, कुछ यूरोप में चले गए। तो मतलब जो ये स्ट्रक्चर्स बनी है कास्ट, हो सकता है उधर डिफरेंट नाम से हो।
तो जो किनशिप और कास्ट है वो क्या कर रहे हैं, इन द पास्ट वो कह रहे हैं भी कि इंटीग्रेटिव फ्रेमवर्क में है, भी सोसाइटी को इंटीग्रेट करके रखा है। और इसी चीज़ का एक क्रिटिसिज्म भी आता है भी इंटीग्रेशन नहीं किया था, ये कितना ज़्यादा एक्सप्लोटेटिव था। तो इसमें इन्होंने ये बताया जो भी किनशिप जो रिलेशन है वो कैसे होते हैं। तो किनशिप में वो मैंने बताया था कास्ट एंडोगेमी और क्लैन एक्सोगेमी भी, मतलब गोत्रा, क्योंकि गोत्रा क्या है भी हर एक बंदा अपने एक एंसेस्टर, एक ऋषि से, कोई भी मतलब मिथिकल फिगर से अपने आप को देखता है भी मेरा वो गोत्रा है। जैसे आपने देखा होगा किसी का गोत्रा कश्यप होता है तो वो अपना ओरिजिन मानते हैं महर्षि कश्यप से। तो <clears throat> गोत्रा क्या है भी गोत्रा से बाहर शादी करनी है आपको। तो gotra is a common ancestor, marriage between two people of same gotra would lead to, मतलब अगर सेम गोत्रा में शादी होगी तो उस रिलेशनशिप को इंसेस्ट बोला जाएगा, तो वो लीनेज को एक्सटिंक्ट कर देगा। ऐसा जब उन्होंने स्टडी किया, ऐसा GS Ghurye बता रहे हैं जो इंडियन Kinship System कैसा है। तो relationship in very close because exogamy in our society is largely based on kinship, इधर रियल और imaginary. The effective unit of caste sub caste is largely constitute of kinsman, मतलब अपनी कास्ट में शादी करनी है, सब कास्ट में शादी करनी है। तो इन्होंने बताया भी जो मैरिज में रिस्ट्रिक्शन है इंडोगेमी की, एक्सोगेमी की और हाइपरगेमी की। तो जहाँ पे जो स्पिंदा क्या है भी अपने कितने डिग्री के किन्स तक भी कितने जैसे होता है भी अपनी मदर के चार साइड छोड़नी होती हैं, ऐसे मतलब ये कुछ रूल्स होते हैं जो आप डिटेल में देख लीजिएगा। बाकी मैं प्रॉपर जब हम फैमिली एंड Kinship करेंगे उसमें बता दूंगा अभी क्या फैमिली मैरिज के क्या रूल्स हैं, तो ये देख लीजिएगा, ये आपको पीपीटी मिल जाएगी, इसमें पढ़ लीजिएगा। अभी तो ये सब आप देखिए असिमिलेशन, एक उन्होंने इसके अलावा एक और टॉपिक बताया असिमिलेशन ऑफ शेड्यूल कास्ट, क्योंकि अगर आपने देखा होगा मैंने बताया था भी चार वर्णा है जो शेड्यूल कास्ट है, जो अनटचेबल्स हैं वो वर्णा सिस्टम से बाहर हैं। तो GS Ghurye ने ये बात बताया कि जो वर्णा जो अनटचेबल्स को हैं उनको फोर फोल्ड सोसाइटी के कैसे लेके आया जाए। तो उन्होंने बताया भी असिमिलेशन ऑफ थ्रू फोर स्टेप्स, क्योंकि ये चीज़ मैं क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि जब आपको अनटचेबिलिटी पे आता है तो इसमें भी जैसे एक टॉट ये देखिए Caste System अगर आप देखोगे अनटचेबिलिटी, तो इसमें भी अनटचेबिलिटी फॉर्म्स एंड पर्सपेक्टिव्स, तो इसमें आपको ये आप लिख सकते हो भी GS Ghurye कैसे कह रहे थे, भी अनटचेबल्स के लिए GS Ghurye का क्या पॉइंट ऑफ व्यू था। तो उन्होंने कहा था भी हिंदू सोसाइटी में चार स्टेप्स से आ सकते हैं। रिमूविंग डिसेबिलिटीज़, जितने भी वो मैं बता रहा था डिस्क्रिमिनेशन करते हैं भी आपको ये कच्चा आप वैद नहीं पढ़ सक, जो रिलीजियस बुक्स है वो नहीं पढ़ सकते, मंदिर में नहीं जा सकते, वो सब हटाओ।
Promoting cleaner and moral lifestyle, जैसे आप देखे देखते होगे <clears throat> भी जो <clears throat> वो है सेप्टिक टैंक्स वगैरह साफ करते हैं तो जो मतलब उसको अच्छा नहीं माना जाता, तो वो उसको आप मॉरल लाइफस्टाइल को प्रमोट करो। Encourage social interaction with the other section and weakening the eradicating the exclusive spirit of caste, भी उस स्पिरिट को ख़त्म करो, इंटरेक्शन बढ़ाओ, जो कास्ट की स्पिरिट है वो करो। अब Ghurye also recommend providing modern technology, training, employment to untouchable class to facilitate their assimilation into Indian society. और उन्होंने ये भी बताया भी एक सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्गेनाइजेशन और लोकल कम्युनिटीज होनी चाहिए जो एक डिस्प्यूट को, जो ritually poor and impure caste के डिस्प्यूट्स को सॉल्व करे। अब घुर्ये का जो व्यू है, Ghurye कह does not believe in reserved reservation necessary है, क्योंकि ये जो एक डिस्टिंक्शन है इसको परपेचुएट करेगी। ये रिजर्वेशन को नहीं वो करते थे, अच्छा नहीं मानते थे। उनको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के इक्वालिटी फॉर ऑल के उसमें पूरा फेथ था। तो ये असिमिलेशन ऑफ शेड्यूल कास्ट पे भी उन्होंने एक लिखा भी कैसे हम जो शेड्यूल कास्ट को है वर्णा सिस्टम में लेके आ सकते हैं। अब उन्होंने ये भी बताया new roles of caste in India. तो उन्होंने ये बताया भी जो कास्ट्स हैं तो कुछ एसोसिएशन बनने लग गई हैं, जैसे कि अग्रवाल सभा, ब्राह्मण एसोसिएशन, ये कुछ एसोसिएशन बनने लग गई है। तो उसमें क्या हुआ है, एक पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस आई है on the basis of caste ties. तो जो रजनी कोठारी थे वो इसका एक पॉजिटिव वो देख रहे थे, पॉजिटिव रोल कास्ट कॉन, ये जो एक कास्ट एसोसिएशन बन रही हैं उनके कारण क्या हो रहा था भी जो वेलफेयर एक्टिविटीज़ थी वो ले रहे थे। लेकिन घुर्ये क्या था, घुर्ये कह रहा है भी refer to various agitation of backward classes for better privileges and saw the struggle as undermining the integrity of Indian society. तो घुर्ये बिल्कुल अलग व्यू था। वो, वो कह रहे थे भी जो ये लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जो रिजर्वेशन के लिए कर रहे हैं, बेनिफिट के लिए, भी ये अच्छी चीज़ नहीं है। इसके कारण क्या हो जाता है भी मतलब जो सोसाइटी, इंडियन सोसाइटी की इंटीग्रेशन है उसको खतरा है। Believed that scramble for privilege was damaging the unity of society and caste system was becoming pluralist in the sense that each caste was competition of conflict with the other for bigger share of nation's wealth. भी एक कास्ट दूसरी कास्ट के साथ कॉन्फ्लिक्ट में है, तो ये इन्होंने कहा। एक उन्होंने जो कंसेप्ट भी दिया था कास्ट पैट्रियटिज्म, तो ये भी इसी से लिंक था भी जो अपनी कास्ट के प्रति ज़्यादा लोग कॉन्शियस हो रहे हैं। तो I hope आपको जो Caste System पे था, जो GS Ghurye का क्या तरीका था, वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपको जो भी कोई भी अगर आपको लगता है भी आपको भी इस लेक्चर्स को और अच्छे से इम्प्रूव कर सकते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में फीडबैक जरूर दीजिए, दिया कीजिएगा, क्योंकि उससे आपका ही बेनिफिट होगा। क्योंकि मैं उन कमेंट्स को एक एज ए कंस्ट्रक्टिव फीडबैक लेके और लेक्चर्स को अच्छा बनाने की कोशिश करूँगा। Thank you class.